आइए अब हम आयनी मुरक्कबात के बारे में एक जायज़ा लेते हैं। आयनी मुरक्कबात के बारे में आप पिछली जमात में पढ़ चुके हैं। आयनी मुरक्कबात के सालमों के दो जुज़ होते हैं, जिसे कटायन और एनायन कहते हैं। कटायन मुस्बत आयन वाले होते हैं, जिन्हें असासी असलिए भी कहते हैं, और एनायन मनफी आयन यानी तेज़ाबी असलिए वाले होते हैं। इन आयनों में मुतज़ाद बरकी बार की वजह से इनके दरमियान कुव्वत कशिश पाई जाती है और इसे ही आयनी बंदिश कहते हैं, जिसका आपने पिछली जमात में मुताला किया है। कटायन जो होते हैं वो मुस्बत बरकी बार होते हैं क्योंकि उनमें प्रोटॉन की तादाद इलेक्ट्रॉन की तादाद से ज़्यादा होती है और एनायन मनफी बरकी बार होते हैं क्योंकि उनमें इलेक्ट्रॉन की तादाद प्रोटॉन से ज़्यादा होती है। और हम जानते हैं कि जब मुतज़ाद आयन मिलते हैं तो इनके दरमियान कुव्वत कशिश होती है और इसे ही आयनी बंदिश कहते हैं। कटायन पर मौजूद एक मुस्बत बार और एनायन पर मौजूद एक मनफी बार के दरमियान कुव्वत कशिश होती है और ये कैसे होती है देखते हैं। सोडियम और क्लोरीन के जौहर में इंतहाई बैरूनी मदार मुकम्मल मुसम्मनी हालत में नहीं होते, लेकिन सोडियम और क्लोरीन आयन इनके दरमियान बैरूनी मदार मुकम्मल मुसम्मनी होता है। पूरी तरह से मुसम्मनी इलेक्ट्रॉन मुस्तकिल हालत ज़ाहिर करते हैं और आगे सोडियम आयन और क्लोरीन आयन के ख़िलाफ़ बारदार आयन में आयनी बंदिश तैयार करते हैं, जिसकी वजह से सोडियम क्लोराइड जैसा बेहद मुस्तकिल आयनी मुरक्कब तैयार होता है। इसी तरह मुरक्कबात के दरमियान आयनी बंदिश से आयनी मुरक्कब तैयार होते हैं। आइए अब हम देखेंगे कि आयनी मुरक्कब की तहलील कैसे होती है। तहलील यानी तोड़ना, अलग करना। जब हम किसी आयनी मुरक्कब को पानी में हल करते हैं तो इसका आबी महलूल तैयार होता है। क़याम पज़ीर आयनी मुरक्कब में मुखालिफ बारदार आयन एक दूसरे से जुड़े होते हैं।
जब कोई आयनी मुरक्कब पानी में हल होना शुरू होते हैं, तब पानी के सालमात मुरक्कब के आयनों के दरमियान दाखिल होते हैं और इन्हें एक दूसरे से अलग करते हैं, यानी आबी महलूल में आयनी मुरक्कब की तहलील होती है। महलूल में अलग किए हुए हर एक आयन को पानी के सालमात तमाम सिमतों से घेर लेते हैं और इस हालत को ज़ाहिर करने के लिए हर एक आयन के दाएं जानिब एक्वस यानी आबी लिखा जाता है।